गुड मॉर्निंग। आज हम लोग पढ़ेंगे coulomb का नियम। Coulomb का नियम क्या है? Coulomb का नियम जो ये फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे Coulomb, उन्होंने दो आवेशों के बीच लगने वाले बल के संबंध में एक नियम दिया। एक नियम दिया तो, तो उन्हीं मतलब जैसे कि Q1 आवेश हो गया और Q2, ये दो आवेश हो गया और दोनों आवेश के बीच कुछ ना कुछ तो बल लगेगा, या तो प्रतिकर्षण होगा नहीं तो आकर्षण होगा। अच्छा, प्रतिकर्षण कब होता है और आकर्षण कब होता है? प्रतिकर्षण प्रतिकर्षण कब होता है? प्रतिकर्षण तब होता है जब दोनों आवेश सजातीय हो, यानी अगर प्लस प्लस आवेश हो या माइनस माइनस आवेश हो तब क्या होता है? प्रतिकर्षण होता है। और आकर्षण कब होता है? जब दोनों आवेश विजातीय हो, यानी एक आवेश प्लस में हो तो दूसरा माइनस में हो, एक माइनस में हो यानी धन आवेश हो और एक ऋण आवेश हो, और एक ऋण आवेश हो या धन आवेश हो, तो दोनों तभी एक दूसरे को आकर्षित करेगा। तो हम लोग कोई दो आवेश को एक माध्यम में रखें चाहे कहीं पे भी रखें तो उस दोनों के बीच में कुछ न कुछ तो बल लगेगा, या तो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे नहीं तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। तो Coulomb ने यही नियम लगाया कि मतलब Coulomb ने यही नियम बनाया कि Q1 और Q2 के बीच में कितना बल का प्रयोग किया जा रहा है, यही निकालने के लिए उन्होंने एक नियम दिया। तो उनके नियम के अनुसार क्या हो गया कि दो स्थित बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण, आकर्षण तथा प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल, ठीक है, इस दोनों आवेश के मात्रा को गुणनफल Q1 one into Q two कर सकते हैं के अनुक्रमानुपाती, ठीक है, अनुक्रमानुपाती मतलब हो गया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है, यानी जैसा है वैसे ही। जैसे कि अगर पाँच का मल्टीपल मतलब पाँच गुना में है तो ये भी क्या होगा, इसका डायरेक्ट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कहेंगे तो पाँच ही रहेगा, ठीक है। लेकिन यहीं पर व्युत्क्रमानुपाती कहता तो पाँच का व्युत्क्रमानुपाती यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ये क्या हो जाता है वन बाई फाइव हो जाता, ठीक है, वन बाई फाइव हो जाता। तो ये व्युत्क्रमानुपाती के लिए हो गया, ये व्युत्क्रमानुपाती के लिए हो गया, और ये हो गया आपको अनुक्रमानुपाती के लिए, अनुक्रमानुपाती के लिए हो गया, मतलब जैसा है वैसे ही, पाँच है तो पाँच ही है। लेकिन व्युत्क्रमानुपाती में क्या होता है, पाँच है तो वन बाई फाइव हो जाता है। तो यही अनुक्रमानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती हुआ, तो उनके बीच दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह बल जो लग रहा है ये दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा, ये जो मिला रहा है रेखा, मान लेते हैं कि Q1 से Q2 रेखा मिला रहा है, तो वो बल भी क्या होगा, Q1 से Q2 के ही अनुदिश में बल लगेगा। अगर Q2 से Q1 रेखा मिल रहा है तो Q2 क्या है, Q1 की ओर बल लगाएगा, यानी प्रतिकर्षण अगर हो रहा है तो दोनों क्या है एक दूसरे से अलग होगा। अगर ये दोनों प्लस प्लस रहेगा तो प्रतिकर्षण होगा, तो एक दूसरे को अलग करेगा, ठीक है, रेखा का अनुदिश होता है।
तो आगे चलते हैं, तो इसको हम लोग निकालते हैं कि इसका क्या फार्मूला होता है। चलिए कहते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, माना दो आवेश, दो आवेश Q1 तथा Q2, Q1 तथा Q2 एक दूसरे से, एक दूसरे से, एक दूसरे से आर दूरी पर है, आर दूरी पर है, चित्र में दिया हुआ है, दूरी पर है, तो दूरी पर है तो उनके बीच लगने वाला बल, तो उनके बीच लगने वाला बल, उनके बीच लगने वाला बल, तो इनके बीच लगने वाला बल जो होगा वो उसका फार्मूला क्या होगा वो देख लीजिए। तो हम क्या बोले हैं, F directly proportional to Q one Q two, यानी जैसे कि Coulomb का नियम क्या है कि दो आवेशों का गुणनफल का अनुक्रमानुपाती, तो जो गुना जो इनवर्सली जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है सीधा क्यू वन क्यू टू, यानी क्यू वन गुना क्यू टू कर रहे हैं तो अनुक्रमानुपाती क्या होता है, Q one one by Q one into Q two होगा। और लेकिन क्या कर रहा है, लेकिन दूरी के व्युत्क्रमानुपात, दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, हाँ दूरी के स्क्वायर के वर्ग के, हाँ वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यहाँ पे लिखे हैं वर्ग, तो नहीं लिखे हैं तो यहाँ लिख लीजिएगा, दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, वर्ग के, यहाँ पे वर्ग के लिख लीजिएगा, वर्ग के यानी स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो Q1 Q2 अब बाई आर स्क्वायर, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती है, देखिए दूरी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, मतलब मतलब दूरी का वर्ग क्या हो जाएगा, आर का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि आर दूरी दिया हुआ है तो आर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, आर का स्क्वायर हो जाएगा तो आर का व्युत्क्रमानुपाती क्या होगा, यानी डायरेक्ट इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, वन बाई आर स्क्वायर. तो वही कह रहा है, तो हम लोग दूरी के व्युत्क्रमानुपाती के बराबर होता है। अब देखिए जब हम लोग ये प्रोपोर्शनल को हटाएंगे, मतलब समानुपाती को जब हटाएंगे हम लोग, समानुपाती को हटाएंगे तो हम लोग को यहाँ पे क्या आ जाएगा, F equal to K Q one Q two by R square आ जाएगा, ठीक है, Q one Q two R square आ जाएगा। यहाँ पे क्यू वन क्या है, आवे, पहला आवेश है, और क्यू टू क्या है, दूसरा आवेश है। इसी तरह तो F equal to Q equal to Q one, हाँ तो यहाँ पे जो के है, यहाँ के क्या है, के एक नियतांक है, नियतांक मतलब कांस्टेंट है, क्या है, का एक लिमिट वैल्यू है, मतलब नियतांक है मतलब कांस्टेंट वैल्यू है, का कुछ ना कुछ वैल्यू होगा। इस, इसी के को हम लोग परावैद्युतांक कहते हैं। परावैद्युतांक बाद में बताएंगे, पहले इसको समझिए। नियतांक है, इसे परावैद्युतांक कहते हैं, इसे परावैद्युतांक भी कहते हैं, परावैद्युतांक कहते हैं।
कहते हैं। और इसका मान यानी इस के का वैल्यू, इसका मान के बराबर आप one by four pi epsilon zero, ठीक है, एप्साइलन जीरो जो होता है वो क्या होता है, निर्वात या वायु में, निर्वात या वायु में स्थित विद्युतशीलता, वायु निर्वात की विद्युतशीलता, हाँ वायु या निर्वात की विद्युतशीलता। अब विद्युतशीलता के बारे में भी बताएंगे हम, चलिए आइए। होता है, ठीक है, one by four pi epsilon zero होता है। और इसका मात्रक है, ठीक है, इसका मात्रक बोले तो इसका मात्रक जो होगा तो क्या हो जाएगा, newton metre square, newton metre square प्रति coulomb स्क्वायर, यही होता है इसका मात्रक, ठीक है। यानी फोर्स जब हम लोग निकालेंगे तो फोर्स निकालेंगे तो हम लोग को यही क्या आ जाएगा, इसका मात्रक न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति coulomb स्क्वायर हो जाएगा। तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो हम लोग इसके फॉर्मूला को आप लोग इस तरह से कर सकते हैं, F equal to one by four pi epsilon zero, epsilon zero और यहाँ पे Q one Q two by R square, यही आपका क्या हो गया, coulomb के नियम का फॉर्मूला हो गया। तो एप्साइलन जीरो यहाँ पे क्या है, एप्साइलन जीरो यहाँ पे, यहाँ जो है एप्साइलन जीरो आपका क्या है, वायु या निर्वात की विद्युतशीलता, निर्वात की विद्युतशीलता। विद्युतशीलता का मतलब हो गया कि जो ये दोनों आवेश के बीच जो बल, कुछ कुछ ना कोई वैद्युत वैद्युत बल लगेगा, यानी आकर्षण करने का उस दोनों में कुछ ना कुछ गुण है, तो वो जो दोनों के बीच में जो बल लग रहा है उसी के आ, क्या बोलते हैं, एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जैसे कि इसका हम परिभाषा बताते हैं विद्युतशीलता का। चलिए, तो विद्युतशीलता का परिभाषा अगर हमको कहना जाना हो, यानी किसी माध्यम में स्थित बिंदु आवेशों के मध्य, यहाँ पे आप लिख भी सकते हैं विद्युतशीलता है ना, विद्युतशीलता। चलिए विद्युतशीलता का हम लोग परिभाषा लिखते हैं, विद्युतशीलता का परिभाषा लिखते हैं तो क्या होगा, विद्युतशीलता, विद्युतशीलता को हम लोग परमिटिविटी कहते हैं, परमिटिविटी, इसमें क्या बोलते हैं, परमिटिविटी, परमिटी, ठीक है। तो ध्यान से समझिए, ये सब एग्जाम का इम्पोर्टेंट टॉपिक सब है, तो इसको हम समझा रहे हैं। तो आप कह सकते हैं किसी माध्यम में स्थित बिंदु, किसी माध्यम में स्थित बिंदु, कोई माध्यम में स्थित बिंदु है, ठीक है, बिंदु आवेशों के मध्य, दोनों के बीच कुछ ना कुछ बल लगेगा, आवेशों के मध्य मतलब किसी न किसी बल से या तो प्रतिकर्षित करेगा नहीं तो आकर्षित करेगा। आवेशों के मध्य, मध्य लगने वाले, मध्य लगने वाले वैद्युत बल, वैद्युत बल का परिमाण, यानी वैद्युत बल का जो परिमाण आएगा, वैद्युत बल का परिमाण, यहाँ पर परिमाण लिख दीजिए, परिमाण यानी जो इसका वैल्यू आएगा, परिमाण जो है माध्यम, उस माध्यम में, यानी जिस भी माध्यम में रखा हो, या तो वायु में रखा हो या निर्वात में रखा हो या किसी जल तेल वगैरह में रखा हो, ठीक है, बल का परिमाण माध्यम के जिस वैद्युत गुण के व्युत्क्रमानुपाती होता है, माध्यम के जिस वैद्युत गुण, जिस वैद्युत गुण, वैद्युत गुण के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, अनुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, उस वैद्युत गुण को माध्यम की विद्युतशीलता कहते हैं। उस वैद्युत गुण को, उस वैद्युत गुण को एक तो समझिए ना कि जो दो आवेशों के बीच में जो बल लग रहा है, जो वैद्युत बल लग रहा है, उसी उसी वैद्युत बल, वही गुण जो है वही क्या कहलाया, विद्युतशीलता कहलाया। उस वैद्युत गुण को विद्युतशीलता कहते हैं। देखते हैं विद्युतशीलता कहते हैं। मेरे राइटिंग पे नहीं जाइए आप, आप लोग सिर्फ यहाँ पे समझने से मतलब रखिए कि क्या हो रहा है, विद्युतशीलता कहते हैं। तो अब आइए यहाँ बात समझ में आ गया, विद्युतशीलता के बारे में समझ गए हम लोग, ठीक है। तो अब यहाँ क्या आ गया हम लोग को, अगर अगर कूलम के नियम का फॉर्मूला पूछा जाए तो क्या बताइएगा कि एफ इक्वल टू क्या होता है, one by four pi epsilon zero Q one into Q two by R square. और यहाँ पे एप्सिलॉन जीरो क्या है, वायु और निर्वात की विद्युतशीलता है, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं कि तो यहाँ पे जो के का वैल्यू, हाँ क्या आ गया यहाँ पे, यहाँ जो के है, के की जगह पे तो हम लोग वन बाई फोर के जो है one by four pi epsilon zero हो गया। तो इस के का वैल्यू हम लोग किस तरह से निकालेंगे, यहाँ देखिए। तो पहले सबसे पहले यहाँ पे जो के का वैल्यू आया है, मतलब प्रयोग द्वारा, पहले इसको एस आई पद्धति में हम लोग अगर, हाँ इसको पहले one by four pi epsilon zero का हम लोग क्या करते हैं, हम आपको बताते हैं कि कैसे वैल्यू निकलेगा। अच्छा ये तो अगर हम लोग एक बराबर one by four pi epsilon zero का वैल्यू हम लोग किस तरह से निकालते हैं, तो एस आई पद्धति में, एस आई पद्धति में, चलिए आइए, तो ध्यान से समझिएगा तभी आपको समझ में आएगा। ये एस आई पद्धति में हम लोग के बराबर A one by four pi epsilon zero का वैल्यू अगर निकालते हैं, देखिए तो हम अभी क्या बताए हैं कि एप्सिलॉन जीरो क्या होता है। एप्सिलॉन जीरो जो होता है वो वायु या निर्वात की विद्युतशीलता होता है, वायु या निर्वात की विद्युतशीलता होता है, निर्वात की विद्युतशीलता होती है, ठीक है, विद्युतशीलता, तो विद्युतशीलता हो गया। और, और उसके बाद क्या है, विद्युतशीलता, तो एप्सिलॉन जीरो बराबर, देखिए एप्सिलॉन जीरो का वैल्यू जो होता है वो प्रयोग द्वारा इसको निकाल चुका, निकाला गया हुआ है कि एप्सिलॉन जीरो का जो वैल्यू होता है वो आठ दशमलव आठ पाँच आठ पाँच चार, हाँ, एप्सिलॉन जीरो का जो मात्रक होता है, अभी भी यहाँ पे पढ़े भी हैं हम, कहाँ पढ़े यहाँ पे, यहाँ पे इसका, इसका वैल्यू जो होता है वो न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति coulomb स्क्वायर होता है मात्रक है। तो हम लोग कह सकते हैं, मतलब विद्युतशीलता का कह सकते हैं मात्रक, विद्युतशीलता का जो मात्रक होगा वो। चलिए आइए, तो वायु या निर्वात की विद्युतशीलता जो हो गया एप्सिलॉन जीरो आठ दशमलव आठ पाँच चार गुने ten to the power minus twelve coulomb, ऐसे लिखे न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति coulomb स्क्वायर आप लोग लिख सकते हैं। तो आइए, अब अगर हम लोग यहाँ पे one by four pi epsilon zero का वैल्यू निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे, one by four pi epsilon zero का वैल्यू निकालना है। चलिए आइए, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि one by four pi epsilon zero जो है, हाँ तो वन बाई फोर, ठीक है, फोर हो जाएगा, और पाई का वैल्यू क्या होता है, थ्री पॉइंट वन फोर होता है, थ्री पॉइंट वन फोर होता है, और इंटू एप्सिलॉन जीरो का वैल्यू कितना है, eight point eight five four into ten to the power minus twelve इतना है। जब इसको मल्टीप्लाई करके गुना उना कीजिएगा तो आपको जो आएगा nine point, sorry nine point zero नौ गुने दस के पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति coulomb square, newton metre square प्रति coulomb स्क्वायर। जैसे कि अभी अभी हम लोग क्या बताए हैं कि one by four pi epsilon zero का यानी विद्युतशीलता का मतलब के क्या है, परावैद्युतांक है, के जो है परावैद्युतांक होता है, तो परावैद्युतांक होता है तो ये क्या हो गया, नौ गुणे दस पर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति coulomb स्क्वायर, क्या इसका क्या हो गया, मात्रक हो गया, मतलब इसका वैल्यू हो गया one by four pi epsilon zero का क्या वैल्यू हो गया, नौ गुने दस के पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति coulomb स्क्वायर, ठीक है, हो गया। तो ये बात तो हो गया आपका ये आ, क्या बोलते हैं एसआई पद्धति में। एसआई पद्धति में अगर एफ इक्वल टू एसआई पद्धति में अगर एफ इक्वल टू आपका one by four pi epsilon zero, ये जो कि coulomb के नियम का फॉर्मूला है, Q one Q two by R square, R square इतना न्यूटन हो जाएगा, इसको न्यूटन पढ़ते हैं, ठीक है। तो न्यूटन फोर्स का एसआई मात्रक न्यूटन ही है, है कि नहीं, न्यूटन है। तो आप लोग इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, फोर्स को आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं ना, या F equal to one by four pi epsilon के जगह पे नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, ठीक है, टेन के पावर नाइन और इंटू क्या हो जाएगा, Q one into Q two by R square. इस तरह से आप कह सकते हैं कि coulomb का नियम जो है, coulomb के नियम से अगर कोई फोर्स निकालना है तो हम लोग फोर्स इक्वल टू इतना कह सकते हैं, ठीक है। एसआई पद्धति में, एसआई पद्धति में ये हो गया। और कब कहेंगे, जब एप्सिलॉन जीरो अगर यहाँ पे दिया हुआ है तब, एप्सिलॉन जीरो दिया हुआ है मतलब एप्सिलॉन जीरो का मतलब हो गया वायु या निर्वात की विद्युतशीलता। चलिए तो ये हो गया। और हाँ, लेकिन अगर इस दोनों के बीच में कोई माध्यम हो, मतलब कोई माध्यम में रखा गया हो, जैसे कि जल में हो गया, तेल में रखा गया हो या कांच में रखा गया हो, इस जगह अगर रखा गया होगा तो, तो हम लोग यहाँ पे आ, क्या करेंगे कि के इक्वल यदि यदि दोनों आवेश, ठीक है, ये एसआई पद्धति में चल रहा है अभी, यदि दोनों आवेश दोनों आवेशों आवेशों के मध्य आवेशों के मध्य कोई अन्य माध्यम हो, अन्य माध्यम हो, तब इसका जो के इक्वल टू होगा, के को यहाँ पे क्या कहते हैं, माध्यम का परावैद्युतांक, तो के इक्वल टू यहाँ क्या हो जाएगा, फोर पाई एप्सिलॉन, यहाँ पे जीरो नहीं लगाएंगे, एप्सिलॉन जीरो का मतलब होता है जीरो, जीरो मतलब कहीं पे कुछ भी नहीं, निर्वात यानी निर्वात या वायु, ठीक है, निर्वात या वायु, जीरो का मतलब। तो एप्सिलॉन जीरो जहाँ पर भी देखिएगा कहिएगा कि निर्वात या वायु, और एप्सिलॉन जहाँ पे देखिएगा तो एप्सिलॉन देखिएगा तो समझिएगा कि किसी न किसी माध्यम में ये रखा गया हुआ है, ठीक है, यानी या तो तेल में रखा हो या कहीं पे भी रखा हो, ठीक है। तो आप इसको क्या कह सकते हैं, आइए, तो इतना हो गया, यहाँ पे यहाँ तक चलाया हो गया। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि एप्सिलॉन जो है वो किसके बराबर है और किस क्या चीज़ है, मतलब माध्यम, माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता, माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता। विद्युतशीलता का मतलब हो गया कि कोई भी दो आवेशों के बीच जो वैद्युत बल लग रहा है वही गुण क्या कहलाया, विद्युतशीलता।
है, इसको अच्छे से ध्यान से समझ। माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता, वीडियो लंबा माने उससे कोई मतलब नहीं है, सिर्फ आप समझने से मतलब है, ठीक है। समझिए इसको। जहाँ के माध्यम का, माध्यम का क्या है, परावैद्युतांक है, माध्यम का परावैद्युतांक है, जिसको हम लोग इंग्लिश में डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट बोलते हैं, परावैद्युतांक है। अभी इसके बारे में बताएंगे परावैद्युतांक के बारे में, लेकिन अभी इसको समझिए, परावैद्युतांक है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो आप ये कर सकते हैं epsilon into epsilon into epsilon zero epsilon zero into K, और के को है ना, ये परावैद्युतांक को हम लोग एप्सिलॉन आर से भी सूचित करते हैं, ये याद रखिएगा, के को हम लोग एप्सिलॉन आर से भी सूचित करते हैं। यह इसका पीडीएफ हम लोग आपको व्हाट्सएप पे भेज दिए हुए हैं, तो जो जो मेरे क्लास में आते हैं उनको भेज दिए हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग को चाहिए तो कांटेक्ट कर सकते हैं, एप्सिलॉन आर। तो यहाँ पे आते हैं जहाँ, ठीक है, ये तो हो चुका है। चलिए एप्सिलॉन इंटू के, के को हम लोग एप्सिलॉन आर भी आ, कहते हैं। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हैं, चलिए ये तो आ, मतलब इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं, एफ इक्वल टू, अब देखिए यहाँ पे एफ इक्वल टू आप इतना लिख सकते हैं कि वन बाई, बस सॉरी, यहाँ पे एप्सिलॉन के जगह पे ये, यहाँ देखिए ये एप्सिलॉन के जगह पे ये बड़ा वाला के है, ठीक है, और ये के परावैद्युतांक है। तो आप यहाँ पे ए, क्या लिख सकते हैं, K equal to one by four pi epsilon के जगह पे एप्सिलॉन इंटू के लिखिएगा, एप्सिलॉन नॉट इंटू के, इस एप्सिलॉन जीरो इंटू के कहिए चाहे नॉट इंटू के कहिए ना लिखिएगा, ये बड़ा वाला के मान लीजिए इसको, ठीक है। चलिए आइए, तो अब क्या करिएगा, तो आप कह सकते हैं कि अगर कोई माध्यम रहेगा तो उस समय फोर्स का जब फार्मूला लगाना होगा तो क्या करेंगे, one by four pi epsilon, क्योंकि एप्सिलॉन इंटू के के जगह पे हम लोग यहाँ पे एप्सिलॉन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, into Q one Q two by R square, R square यानी न्यूटन, इतना न्यूटन फोर्स लगा एसआई पत्ती में, माध्यम में भी रहे तो वही बात, और आ, क्या बोलते हैं, माध्यम में रहे तभी भी और बिना माध्यम में रहे तभी, दोनों का सेम ही फार्मूला है। यहाँ पे one by four by epsilon और one by four epsilon naught का वैल्यू सेम ही होता है, ठीक है, सेम ही होता है। चलिए, अगर ये तो एसआई पत्ती में हो गया, और अगर सीजीएस पत्ती में रहता फोर्स निकालने के लिए, सीजीएस पत्ती में।
तो सीजीएस पत्ती मतलब क्या होता है, क्या बोलते हैं, सेंटीमीटर, ग्राम और सेकेंड, ठीक है। सेंटीमीटर और ग्राम सेकेंड पत्ती में, जो बहुत पुराना पत्ती है, एसआई पत्ती आने से पहले का पत्ती है, तो सीजीएस पत्ती में रहता। और दोनों आवेश जो है जब वायु या निर्वात हो, जब दोनों आवेश वायु या निर्वात में रहे, वायु या निर्वात हो, ठीक है, वायु या निर्वात हो, तो के इक्वल टू जो परावैद्युतांक है आपका, के माध्यम का जो परावैद्युतांक है उसका वैल्यू वन हो जाएगा। पीछे क्या था के का value one by four pi epsilon zero था ना, एप्सिलॉन जीरो। पीछे आपका वैल्यू क्या था, K equal to one by four pi epsilon zero था, लेकिन यहाँ पे सीजीएस पत्ती में के का वैल्यू एक हो जाता है। तो एफ इक्वल टू, अब हम लोग क्या कहेंगे, F equal to Q one into Q two by R square, क्योंकि के यहाँ पे जो के था आपका, के के जगह पे हम लोग वन लिखे तो वन के बाद वही हो गया, मतलब यहाँ पे वन से गुना करेगा तो इतना ही ना आएगा, तो इतना डाइन, डाइन फोर्स का सीजीएस पत्ती में मात्रक क्या होता है, डाइन होता है, डाइन होता है, ठीक है। अब लेकिन अगर जब, जब के यानी परावैद्युतांक जो है आपका किसी माध्यम में हो, परावैद्युतांक अन्य माध्यम हो, अन्य माध्यम कहने का मतलब हो गया कि अन्य माध्यम हो, तो K equal to, K equal to क्या हो जाता है, मतलब के का वैल्यू क्या होता है, वन बाई के हो जाता है। ये के क्या है, परावैद्युतांक है, और ये के जो कांस्टेंट वाला जो के नहीं था, ठीक है, के ये कांस्टेंट वाला के, यहाँ पे जो हम लोग फार्मूला लिखते थे F equal to K into Q one by Q two by R square, तो नहीं कहते थे कि के जो है यहाँ पे कांस्टेंट है, तो उस कांस्टेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा वहाँ पे, वन बाई के हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं F equal to, F equal to one by K Q one into Q two by R square इतना डाइन, ठीक है। ये आपका फोर्स का वैल्यू हो गया। चलिए, अगर आपको समझ में नहीं आया तो फिर से वीडियो देख के इसको समझ सकते। आ गया, इतना बात समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए इतना हो गया।
चलिए समझ में आ गया तो आगे चलते हैं हम लोग। आ गया सीजस पत्ती में समझ गए। और हाँ देखिए, तो अगर आपको कहा जाए कि एप्सिलॉन जीरो का बीमीय सूत्र बताइए, जो कि काफ़ी वी आई क्वेश्चन है, वी आई क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि अगर एप्सिलॉन जीरो का बीमीय सूत्र यानी डायमेंशनल फार्मूला पूछे तो क्या बताइएगा बीमीय सूत्र। तो ध्यान से देखिए, एप्सिलॉन जीरो का जो बीमीय सूत्र होगा, पहले तो ये समझिए कि एफ इक्वल टू क्या था, one by four pi epsilon zero into क्या था, Q one Q two by R square, यही ना था। तो यहाँ से अगर एप्सिलॉन जीरो को यहाँ ले जाते हैं, एप्सिलॉन जीरो इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बाई फोर पाई, और एफ यहाँ पे चलाएगा, four pi F Q one Q two by R square, यही ना होगा। तो बीमीय सूत्र का मतलब होता है कि देखिए एम एल टी फार्मूला पढ़े हुए एम एल टी, एम का मतलब हो गया मास यानी कोई द्रव्यमान, और एल का मतलब हो गया लेंथ लंबाई, और टी का मतलब हो गया समय, ठीक है। इसमें एक ए भी जुट जाता है जिसको एम्पियर बोला जाता है, यानी धारा का ये क्या होता है, एम्पियर, धारा का ऐसा मतलब एम्पियर होता है। तो आइए, तो इसी वाले फार्मूला पे हमको इसको एप्सिलॉन जीरो का बीमीय सूत्र बनाना है। तो एप्सिलॉन जीरो इक्वल टू आपको यहाँ पे क्या आया है, one by four pi F Q one Q two by R square. तो इसका बीमीय सूत्र आप किस तरह से बनाइएगा, ये देखिए। तो एप्सिलॉन जीरो का बीमीय सूत्र, ये देखिए Q one into Q two है, यानी क्यू वन जो है आ, हम लोग पढ़े थे धारा गुने समय, आवेश बराबर क्या होता है, धारा गुने समय, पिछले वाला वीडियो में सब में देख लीजिएगा, धारा गुने समय। तो धारा को हम लोग ए ए से डिनोट करते हैं यानी एम्पियर, और समय को टी यानी सेकेंड, सेकेंड जो होता है वो टी। तो ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे A T into A T कर सकते हैं, मतलब इस आवेश के आवेश के लिए, आवेश के लिए इतना कर सकते हैं हम लोग। फोर पाई तो कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का कोई मात्रक होता नहीं है। तो आइए, तो एफ का क्या मात्रक होता है, न्यूटन होता है, और न्यूटन क्या है, एक मास है, द्रव्यमान है। तो एम यहाँ पे लिख सकते हैं, एफ के जगह पे एम लिख सकते हैं, एम लिख सकते हैं, ठीक है। और सॉरी क्या बोलते हैं, एम, और यहाँ पे देखिए आप क्या पढ़े थे, न्यूटन मीटर स्क्वायर, हाँ ठीक है। तो आइए फोर्स को पूरा ले को फोर्स जो होता है आपका, ये पढ़े होइएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर।
प्रति coulomb स्क्वायर, न्यूटन मीटर क्या होता है, न्यूटन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। याद रखिएगा फोर्स का क्या होता है, न्यूटन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, यानी जो आपका न्यूटन का, चलिए तो ये फोर्स जो है, फोर्स के लिए फोर्स का जो आप विमीय सूत्र पढ़े हुइएगा 11th क्लास में, फोर्स का विमीय सूत्र वो क्या होता है, M L T minus two. ये आप फोर्स का विमीय सूत्र पढ़े हुइएगा 11th क्लास में। यहाँ पे हम लोग इस फोर्स के जगह पे M L T minus two इस तरह से इसको हम लोग लिख सकते हैं, और आर स्क्वायर के जगह पे लेंथ का स्क्वायर लिख सकते हैं, एल का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो जब इसको तोड़िएगा आप तो आपके पास क्या क्या आएगा ये देख लीजिए। एक तो एम नीचे की तरफ है तो ऊपर जाएगा तो एम इन्वर्स नहीं हो जाएगा, M to the power minus one. और यहाँ पर देखिए एल, एल नीचे है, एक, एक एल यहाँ पे है, ठीक है, एक और दो तीन, एल तीन को नीचे है तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, एल माइनस थ्री हो जाएगा। और यहाँ पे टी, टी यहाँ पे एक है और टी यहाँ पे एक है, यानी टी यहाँ ऊपर में दो टी है और नीचे वाला माइनस वाला दो ऊपर जाएगा तो ऊपर में दो जुड़ जाता है, तो क्या हो जाएगा, टी फोर हो जाएगा। और ये दो ए है तो हम लोग यहाँ पे दो ए लिख दिए। यही आपका विमीय सूत्र हो गया एप्सिलॉन जीरो का। और ध्यान से रखिएगा बात, एक विमा सूत्र हो गया। और के जो है विमाहीन राशि होता है, विमाहीन राशि मतलब के का कोई आ, जो बोलते हैं के जो है आपका विमाहीन राशि है, परावैद्युतांक जो होता है वो विमाहीन राशि है, विमाहीन यानी इसमें कोई कोई भी डायमेंशनल फार्मूला नहीं लगता है। तो आप कह सकते हैं, तो आप कह सकते हैं कि जो ये जो एप्सिलॉन का फार्मूला जो हम लोग बनाए थे epsilon zero into K, epsilon zero into K, तो आप ये कह सकते हैं कि एप्सिलॉन इंटू एप्सिलॉन जीरो दोनों बराबर हो गया। तो जब दोनों बराबर हो गया तो एप्सिलॉन का बीमा सूत्र कहे तो एप्सिलॉन या एप्सिलॉन जीरो का बीमा सूत्र बराबर होता है, सेम होता है, बीमा सूत्र बराबर होता है मतलब सेम होता है, ठीक है, बराबर होता है। ओके, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए अब बात समझ में आ गया ना। अब अब करते हैं, अगर हम लोग से पूछा जाए कि एक coulomb का परिभाषा लिखिए, एक coulomb का परिभाषा क्या लिखिएगा, एक coulomb एक coulomb एक coulomb वह आवेश है, वह आवेश है, एक coulomb वह आवेश है जो निर्वात जो निर्वात या वायु, ठीक है, निर्वात या वायु में, ठीक है, वायु में अपने से एक मीटर दूर, एक मीटर दूर रखे रखे अपने समान परिमाण के, मतलब दोनों का जो भार हो बराबर हो, दो आवेश ले रहे हैं तो दोनों आवेश क्या होना चाहिए, समान परिमाण का होना चाहिए, समान परिमाण के आवेश होना चाहिए, मतलब दोनों प्लस प्लस या माइनस माइनस कुछ भी हो सकता है, ठीक है, आ, मतलब plus plus minus plus minus, दोनों समान आवेश परिमाण के एक मीटर दूर रखे अपने समान परिमाण, अपने समान परिमाण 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 परिमाण, क्या समान परिमाण के आ, होता है, समान परिमाण के आवेश को, हाँ, समान परिमाण के आवेश को नौ गुने दस के पावर नौ न्यूटन के बल से बल से या तो प्रतिकर्षित करेगा नहीं तो आकर्षित करेगा, कहीं ना काम करेगा, दोनों में से तो कोई काम करेगा। प्रतिकर्षित करता है, प्रतिकर्षित या आकर्षित करता है। अब आया बात समझ में कि अगर कोई दो आवेश एक मीटर के बीच के दूरी में रखा गया हुआ है तो वह कितना फोर्स से एक दूसरे को प्रतिकर्षित या आकर्षित करेगा, नौ गुने दस के पावर नौ न्यूटन के बल से आकर्षित करता है या प्रतिकर्षित करता है। जैसे कि मान लीजिए कि दो आवेश दिया हुआ है, दो आवेश दिया हुआ है और इसके बीच का दूरी जो है एक मीटर है, ये क्यू वन हो गया और क्यू टू हो गया, ये दोनों जो है एक दूसरे को प्रतिकर्षित या आकर्षित क्या करेगा, नौ गुने दस के पावर नौ न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित या आकर्षित करता है। ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि कोई भी दो दो आवेशों के बीच लगने वाले बल का वैल्यू कितना होता है, मात्र मान कितना होता है, तो नौ गुने दस के पावर नौ न्यूटन होता है। ये बात याद रखिएगा, अगर एक मीटर के बीच की दूरी पर रखा हुआ है तो। अगर ये दूरी घटता बढ़ता रहा, घटेगा या बढ़ेगा, तो इसका बल भी शायद घटता है, हाँ, वैद्युत बल घट जाता है, ठीक है। तो वैद्युत आवेश के बीच कोई परावैद्युत माध्यम उपस्थित होने पर के बीच वैद्युत बल घट जाता है। ये बात हो गया, इतना समझ में आ गया, प्रतिकर्षित आकर्षित करता है। और एक चीज़ और था।
चलिए ये बात समझ में आ गया। जो जो इम्पोर्टेंट होगा सिर्फ हम वही पढ़ाएंगे। अभी देखते हैं अब। तो Coulomb का नियम का सूत्र अगर पूछे तो क्या बताइएगा? F equal to one by four pi epsilon zero. क्या Coulomb का नियम का सूत्र पूछेगा तो क्या बताइएगा? यही नहीं बताइएगा Coulomb का नियम का सूत्र, one by four pi epsilon zero Q one by Q two, Q one into Q two by R square, ठीक है। एक यदि बिंदु आवेश वायु या निर्वात में हो तो, ठीक है, बिंदु आवेश हाँ मोम तेल, मोम तेल कांच आदि में रखे हो तो उनके बीच लगने वाला बल क्या होगा? ये एप्सिलॉन जीरो रहेगा तो निर्वात या वायु में फोर्स हो गया, और अगर ये मोम में रखा हो, कांच में रखा हो या तेल में रखा हो तो यहाँ एप्सिलॉन जीरो की जगह पर एप्सिलॉन कर दीजिएगा। एप्सिलॉन का मतलब होता है कि किसी माध्यम में रखा हुआ। निर्वात की विद्युतशीलता बता ही दिए, एप्सिलॉन जीरो का वैल्यू बता दिए थे ना, आठ दशमलव आठ पाँच गुने दस के पावर बारह होता है, ठीक है। और इसका मात्रक क्या होता है? Coulomb स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है, चाहे न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति Coulomb स्क्वायर होता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, क्या क्या रखा हुआ है। अच्छा आप कहिए कि एप्सिलॉन जीरो का वैल्यू आठ दशमलव आठ पाँच गुने दस के पावर माइनस बारह coulomb square newton metre square कैसे आया, तो इसके लिए हम एक अलग वीडियो बना देंगे, लेकिन अभी आप यहाँ पे इसी बात को ध्यान रखिए। आइए, आकर्षण प्रतिकर्षण बल तो जानते ही है क्या होता है, ठीक है। Coulomb के नियम में इतना ही। निर्वात की विद्युतशीलता का मात्रक, हाँ निर्वात की विद्युतशीलता का मात्रक क्या बताएं? Coulomb स्क्वायर पर निर्वात की विद्युतशीलता का मात्रक, निर्वात की विद्युतशीलता का मात्रक क्या बताए हैं? निर्वात की विद्युतशीलता एप्सिलॉन जीरो का ये एसआई मात्रक क्या बताए, मतलब क्या बताए विद्युतशीलता का मात्रक याद है? क्या बताए थे? Newton metre square, newton metre square प्रति Coulomb स्क्वायर है ना होगा, ठीक है। चलिए Coulomb का नियम सदिश रूप में कल पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? माइनस वन पॉइंट सिक्स गुने ten to minus nine nine coulomb. कुछ क्वेश्चन है उसको हम लोग थोड़ा देखते हैं। इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है तो ऋणात्मक, ठीक है। एक अल्फा कण पर आवेश होता है तो छोड़िए, एक अल्फा कण पर जो आवेश होता है वो तीन दशमलव दो गुने दस के पावर नाइन होता है। अल्फा कण पर जो आवेश होगा, ये जो अल्फा कण होगा इस पर जो आवेश होगा वो जो होता है तीन दशमलव दो गुने दस के पावर माइनस उन्नीस।
Coulomb का नियम में एप्सिलॉन ज़ीरो का मान कितना होता है? एप्सिलॉन ज़ीरो का मान होता है आठ दशमलव आठ पाँच गुने ten to the power minus minus twelve. कहीं पे पे coulomb स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर भी दे, मिलने देखो देखने को मिल सकता है। तो इधर लिखिए चाहे इधर लिखिए, ठीक है। न्यूटन मीटर स्क्वायर क्या ये ऐसे ही होता है। चलिए ठीक है, कल पढ़ेंगे इसके बारे में। अगला कल का चैप्टर होगा coulomb का नियम सदिश रूप में और coulomb का नियम के महत्व के बारे में पहले कल पढ़ेंगे हम।